हेलो दोस्तों नुमस्कार मनिशा क्रेटिविटी हाउस में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं वेस्ट जिन्स से बैग तो देखी दोस्तों हमने आठ भाई आठ के चार पीस कट की हुए हैं जो front के लिए हैं और 4 पीस हमने बैक के लिए ready के हुए हैं कट करके तो देखिए एक light color है और एक dark color है तो हम इस तरीक से इन को जोड़ेंगे की एक light और एक toक के साथ हम सबको stich कर लेंगे तो देखिए हमने एक light लिया ہے और एक light जिन्स का fabric है और eka तो इसको हम तोप की लगा लेंगे चारों पीस उनको प्रणार करके और रेडी कर लेना है यह लगाने के बाद देखिए अब हम तोप की स्टिश लगा लेंगे दोनों फैब्रिक पर और अब हम इन जब दोनों को जोड़ेंगे तब हम अपोजिट रखेंगे लाइट डार्क तो यह हमारा एक बोक्स टाइप में हमारा डिजाइन बनकर रेडी हो जाएगा लाइट डार्क की कॉंबिनिशन में तो आपके पास अगर सेम जिन्स है बची हुई तो आप सेम जिन्स से भी बना सकते हैं अगर आपके पास दो जिन्स है तो आप दो जिन्स से ऐसे कॉंबिनिशन में बना सकते हैं यह मेरे पास मेरे बेटे की जिंस थी ढूंह inqu2 तो इसलिए मेरे को दो पीस लेने पड़े इंध का लग लग शालर के तो देखिए अब हम इनकcciones पे भी लगा लेंगी झाया है से हम एक पीस और रेडी कर लेंगे एक फरंट का बन जाएगा और एक बैक का तो यह देखिए अब हमने दोनों पीस रेडी कर लिये हैं और रेडी होने के बाद हमने फ्यूजिन पेपर उस पे पेस्ट कर लिया है प्रैस को आप ज्यादा तेज गरम ना करें नहीं तो फ्यू प्रेस कर लिया हुए देंगे है अब उस्यूजिन कि दोनु साइड अब हम गोलाई दे लेंगे अपने इस किकी साइवक कर देंगे ओ क्य मैं यह जो गोलाई वाला पाल्ट है यह नीचे की साइड आएगा और स्टेड है वो उपर आएगा जोड़ने के लिए एक पाटी लेंगे जिसका हम मेजर लेंगे गोलाई लेकर जोड़ना कीक बेखर 20.5 आप 41 आप इतना कपड़ा आप कटिंग कर लें आप अपने अपने कोडिंग कटिंग करें जो इस बैक का मेजर है वो 40.5 है तो मैं 41 कपड़ा कट कर लूँगी जो मुझे साइड में अटेच करना है और उसकी चोड़ाई मैं रखूंगी साड़े चार तो देखिए इस तरीके से हम मेजर कर लेंगे अपने पूरे बैक को और यह देखिए यह हमारा आया है 40.5 है तो देखिए हमें यह देखिए यह हम पट्टी इस तरीके से कटिंग करेंगे और यह साड़े चार इंच की है देखिए और यह लंबी है 41 जो एक्स्ट्रा होगी लगने के बाद वो हम तब अलग कर देंगे कट कर देंगे तो चलिए मशीन पर चलते हम इसको जोड लेते हैं अपने बैक के तो देखिए इस तरीके से हम जोड लेंगे और जहां पे गोलाई कपड़ी आएगी वहां पे ऐसे कट लगा लेंगे कट लगाने के बाद गोलाई में कपड़ा बड़ी आसानी से मुर जाता है घूम जाता है तो देखिए दोनों साइड हम यह पट्टी ऐसे अटैच कर लेंगे जो एक्स्ट्रा हो कटिंग कर देंगे कपड़ी हमें जब ऐ कि यह देखिए हमारा अटैच हो गया है अब हम क्या करेंगे जो हमारी उपर की जो चोडाई है उसको हम थोड़ी सी कम रखेंगे O मैं जो हमारो उपर जिंस जिंस का पार्ट है इस उतनी हम चोड़ाई रखेंगे जो हमने अलग से फैब्रिक लगाये ह twinsगर अंदर कि सब्सक्राइब treatment दबा लेंगेए उसको दो इंच इटना हम एक स्टिच लगा लेंगे दो इंच इतना ताकि जो हमारे जिंस जिंस वाला फैब्रिक है वो सिर्फ जब हम स्टैप लगाएं तो सिर्फ वह दिखे देखे इसकी चोड़ाई आई है 14 इंच और इसका हाफ ले लेंगे सेंटर क्योंकि हमें हैं लगाने हैं बैक के तो हैंडल मैंने बनाके रेडी की हुए हैं 23 इंच के और यह सवा इंच चोड़े हैं और 23 इंच लंबे हैं तो हमने निशान लगाए हैं यह निशान हमने लगां हैं साड़े चेंच पर तो सेंटर लेके सवातीनेकसार देलेने हीमाड़ कांगा लगा स्टिच कर लिया है देखिए और सिर्फ हमें अंदर लगाने का काम बचा है जब हम अंदर वाला फैब्रिक स्टिच करेंगे तो हमें कहीं से भी आपका दिल करें वहां से आप चार पांच इंच का छोड़ दें फैब्रिक खुला स्टिच न लगाएं उस पर ताकि हम बैक को अंदर से पलट लें तो मैंने भी दोस्तों किनारी पे से छोड़ दिया था उसको पांच इंच तो अब देखिए उसी में से मैंने इसको निकाल लिया है और अब मैं उसको स्ट स्टिच लगा लेंगे अब बस हमारा काम बचा है उपर की टोप की स्टिच लगानी का टोप की स्टिच लगानी चाहिए ताकि जो अंदर का जो फैब्रिक है वो हमारा भार ना आए तो इसके लिए मैं धागा चेंच कर रही हूं जो जीन्स में जो ठ्रैड आता है गोल्ड यह शोपिंग बैक बनकर रेडी हो गया है दोस्तों आप घर में अपनी वेस्ट पड़िवी चीजों को फेके नहीं उनको यूज करें और इस तरीके से अपनी यूजफूल चीजे बना लें उससे